ये फुटबॉल की दुनिया भी ना मज़ेदार है दोस्तों, बहुत मज़ेदार है यार। वहाँ मैन सिटी ने बायर्न को हराया, यहाँ Sevilla ने manchester united को हराया। दिवाली बारसा फैंस के घर बन रही। <laughs> तो दोस्तों क्या तुम्हें वो ज़माने याद है जहाँ पे वो मीम्स बना करते थे कि भाई अगर तुम एक लौंडिया के साथ जा रहे हो एंड अगर तुम प्रोटेक्शन भूल गए तो टेंशन की बात नहीं है भाई, डेविड de Gea की फोटो पड़ी है बटुए के अंदर, राइट इन माय बटुआ भाई, we are all safe. <laughs> All those people are becoming parents in 2023। उन सबके बालक होने वाले हैं नन्हे मुन्ने, चाहे वो चाहे ना चाहे, क्योंकि David de Gea, oh my god, he was the best player for Sevilla last night. Sevilla ने यहाँ पर ना ही अपने सीजन की बल्कि पिछले शायद से 4-5 साल की बेस्ट फुटबॉल खेली, no doubt. They were so god damn good, they were so god damn good defensively, midfield के अंदर, अटैकिंग वाइज। और अगर तुम एक manchester united और रोनाल्डो फैन हो भाई, तुम अन नजरी का खून कर दोगे अगर तुम उससे मिले, ये चीज़ मुझे पता है। <laughs> तुम उसको नहीं जीने दोगे भाई। En Nesyri is probably what haunts you every night. And second would be David de Gea. It should be David de Gea भाई, क्योंकि I don't think I have seen एक goalkeeper probably mess up एक entire project like David de Gea has done this season. I know United fans को पता था David de Gea is not that guy. With ball चाहिए तुम्हें गोलकीपर, एरिक टेन हैग का सिस्टम मांगता है एक बॉल प्लेइंग गोलकीपर, पर तुम्हें था एटलीस्ट ये शॉट स्टॉपर है, एटलीस्ट ये शॉट स्टॉपर है। हाँ, <laughs> he is also dumb buddy, he is also dumb. Maguire, oh my god, oh my god, मैं कैसे भूल गया, मैं कैसे भूल गया। I thought being Upamecano was bad. मुझे ऐसा लग रहा था कल कि being Upamecano was bad, but no, Maguire said hold my beer, not hold my beer, hold my fridge, hold me, hold my dick भाई, क्योंकि he is so, I don't know, पता है क्या, अब तू फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट वाले गोल पे ध्यान दो जो manchester united ने खाया, डेविड de Gea और मैगवायर दोनों की गलती। पहली बात, Maguire being a professional footballer worth 80 million, professional footballer, वो फील्ड स्कैन कर रहा है, वो देख रहा है कि तीन जगह से बंदे आ रहे हैं, उसने फील्ड स्कैन करी है। मैंने ये चीज़ चार बारी देखी ये चीज़ just to correct myself कि क्या मैं सही हूँ या नहीं हूँ। उसने फील्ड चार बारी स्कैन करी, उसने देखा कि प्लेयर यहाँ से आ रहा है, एक प्लेयर यहाँ से आ रहा है, एक प्लेयर मेरे आगे खड़ा है, तीन प्लेयर के बीच में खड़े होके उसे डेविड de Gea को बोला बॉल दे दे मेरे को। एंड डेविड de Gea जिसके पास फील्ड ऑफ विजन है, जो भी देख रहा है कि Harry Maguire, Harry fucking Maguire, not Sergio Busquets, not Rodri, Harry fucking Maguire के ऊपर चढ़ रहे हैं प्लेयर, एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन। And David de Gea said oh bro come on, tension किस बात की है भाई, अगर वो हैरी मैगवायर है तो मैं भी तो डेविड de Gea हूँ, अगर वो फुद्दू वहां बॉल मांग रहा है तो मैं भी तो फुद्दू हूँ, मैं उसको बॉल दूंगा। और मैंने उसको बॉल दी और मैंने गोल खाया। थर्ड गोल के ऊपर एक ऐसा गो-, एक ऐसा गोलकीपर जिसकी बॉल प्लेइंग के टाइम पे फट जाती है, जिसके ऊपर अगर दो प्लेयर प्रेस कर देना एक टाइम पे तो ओ बाप रे बाप, उसको उसके दादाजी याद आ जाते हैं। वो बॉल फेंक के जहाँ जितनी दूर जा सके जाए, अगर बॉल उसके कंट्रोल में ना आए ना भाई उसकी घान फट जाती है। एंड वो बंदा एरियल बॉल आ रही है, एरियल बॉल आ रही है बिना टप्पे की, भाई साहब कंट्रोल कोशिश कर रहे हैं।
हेडर नहीं कुछ नहीं, एन नजरी उसके ऊपर प्रेस मार रहा है and he thinks he is Alisson, he thinks he is Ederson, he thinks he is playing for Man City, my guy thinks he and बस then he fucked up. En Nesyri took the chances and Nesyri scored the goal. Second वाला तो चल भाई फिर ठीक है, कॉर्नर के ऊपर था, क्या ही करता उस टाइम के ऊपर, अंडरस्टैंडेबल है। माइक भी मेरा बीच में आ रहा है भाई, बट क्या मैं माइक, मेरा माइक तक पता है मेरा हाथ ज़्यादा रोक रहा है, इससे डेविड de Gea बॉल क्या रोकेगा। तो यूनाइटेड यहाँ पे europa league से बाहर हो चुकी है। Sevilla की जो परफॉर्मेंस थी, थ्री नील की विक्ट्री वॉज कम्प्लीटली जस्टिफाइड, एक एक एंगल से जस्टिफाइड। Sevilla ने यहाँ पे जिस तरीके से दोनों फ्लैंक्स के ऊपर इंटीरियर में परफॉर्म कराया, इवन रैकेटिच, इवन रैकेट, देखो पता है, जितनी बारी मैं रैकेटिच को देखता हूँ ना एज अ Barcelona फैन, मैं सोचता हूँ यार क्यों ऐसा क्या था कि हमने इसे जाने दिया। जितनी बारी ये बंदा, मैंने इसको जितनी बारी मैंने इसके मैचेस देखे हैं ना, उतनी बारी ये बंदा परफॉर्मेंस ड्रॉप करता है ऐसी कि भाई हर बंदा सोचे कि क्या Barcelona ने क्या सोच के बेचा था इसको। दो ऑब्वियसली हम लोगों को पता है कि तब के टाइम पे क्या कंडीशंस थी, एंड ऑब्वियसली हमें रैकेटिच को बेचना था, but dude the guy is too good, the guy is too good. En Nesyri was flawless in this match. Suso was, oh my God भाई, उसने फाड़ के रख दी भाई वो राइट फ्लैंक के ऊपर। एंड पता बेस्ट पार्ट क्या था कि यहाँ पे डिफेंसिव ट्रांजिशन के अंदर तुम जितनी बारी देखोगे ना, एन नजरी को छोड़ के हर एक प्लेयर जो भागकर पीछे आ रहा था Sevilla के लिए टू मेक श्योर कि ठीक है, सबसे पहले तो जो विंगर्स है, कोई भी विंगर हो manchester united का, उन्हें बॉल मिलते ही उनको वाइड पुश कर दो भाई, कोई टेंशन ही नहीं है। सबसे पहला काम उनको वाइड पुश करो। एंटनी को बॉल मिल रही है उसे वाइड पुश करो, रैशफोर्ड आए फील्ड के ऊपर उसे वाइड पुश करो। पूरा का पूरा गेम कॉन्सेंट्रेशन डिफेंसिव ट्रांजिशन में सिर्फ एक ही था, बॉल को वाइड पुश करो, बॉल को वाइड पुश करो, हम देख लेंगे। क्योंकि जब तक बॉल वाइड पुश होगी ना, हमारे प्लेयर्स वापस आ जाएंगे, हमारे प्लेयर एकदम लंबे लंबे, एरिक लमेला सब कुछ है, सब संभाल लेंगे, क्रॉसेस जलेगी वो हम देख लेंगे। Acuna was too good with his job. And यही होता है जब एक पूरी टीम ना कलेक्टिवली अच्छा करती है। It doesn't matter तुम्हारे सामने वाली टीम में कौन है। Obviously they were missing out on Bruno Fernandes, जो कि एक बहुत बड़ा मिस था मेरे ओपिनियन में। Bruno Fernandes was a very big miss. उसके बाद एरिक टेन हैग क्या हक दिया। अभी देखो मेरा, मैं यहाँ रैंट करने नहीं आया, मैं, मुझे क्या फ़र्क पड़ता है भाई, यूनाइटेड बाहर हो गई ठीक है, पर पता है बात क्या है यहाँ पे। <laughs> देखो मैं तो खुश हूँ, ठीक, यस मुझे ये करना था <laughs> नहीं, बट पता है पॉइंट क्या है, एरिक टेन हैग ना, I am a very big Erik ten Hag admirer, I am a very huge Erik ten Hag admirer, बहुत बड़ा। एंड I thought वो जो ये प्रोजेक्ट बना रहा है ना, उसके लिए ये जो ट्रॉफी ना है यूरोपा की, this is going to mean a lot. Barcelona के लिए Europa would mean less in comparison to United के लिए Europa. For real Barcelona La Liga जीत रही है भाई, above Real Madrid, above Real Madrid, एक ऐसी टीम के साथ which is still building, very young players, very extremely young players. United they have done their business, Barcelona को भी अपना बिजनेस करना है। United have brought the right manager, Barcelona अपना एक ऐसा मैनेजर लेकर आई है जो यूरोप में इनएक्सपीरियंस है।
तो इन कंपैरिजन जब फेवरेट्स की बात हो रही थी इस टूर्नामेंट के लिए तो ऑफकोर्स barcelona को दिया जाता फेवरेट्स का, ठीक है, they might, but United, United के लिए this for United's project, for United जो एरिक टेन हैग ने एक्चुअली में सीरियसली एक रिस्क लिया था रोनाल्डो के साथ पंगा लेके, भाई ही took the risk, he took the risk. उसका, उसका खुद का फैन बेस उसके खिलाफ हो सकता था अगर उसका प्रोजेक्ट फॉल आउट करता एरिक टेन हैग के, तो ही took the risk upon himself and इसलिए ये ट्रॉफी उसके लिए ज़्यादा मीन करती। But no bro, I think United के players had different idea. <laughs> But भाई I think Sevilla को क्रेडिट मिलना चाहिए भाई, they were too good, they were flawless. Sevilla was good in every manner of the game. Fernando पूरी पिच में हर जगह था, लमेला और Ocampos, they were running the lungs out of them, बंदों को क्रैम्प्स आ रहे बाय the end. भाई लमेला और ओकैम्पोस दोनों का काम था कि डिफेंसिव वक्त ना भाई इंटीरियर्स उन लोगों को संभालने थे, क्योंकि फुल बैक्स चाहे यहाँ से नवास हो चाहे वहाँ से अकूनिया हो, वो तो वाइड पिन कर रहे हैं ना ऑफकोर्स विंगर्स को। तो जो इंटीरियर्स है जो कि मिडफील्डर्स रन लगाते हैं manchester united के, जिस तरीके से वो ओपोनेंट को खोलते हैं, उनका बाय नेचर जो एक्चुअली में अटैकिंग ट्रांजिशन के वक्त उनका जो, जो मेजर उनका पार्ट रहता है कि ठीक है मिडफील्डर्स इंटीरियर्स में रन लगाएंगे, ओवरलैपिंग रन अगर बाहर से फुल बैक नहीं दे रहा तो उस सिस्टम से टैकल करने के लिए भाई प्रॉपर फुल बैक मिल रहा था उन्हें, प्रॉपर कवरिंग मिल रही थी, defenders were too good with their job, crosses से वो लोग डील कर रहे थे। भाई it is Sevilla, it is Sevilla भाई in Europa League. I am still shocked कि ये टीम बैच ला लीगा पे तेरहवें नंबर पे कैसे है, मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा। पर भाई अब तुम कुछ कर भी नहीं सकते ना भाई, Sevilla in Europa League is a different gravy. अब इतिहास गवाह है भाई इस चीज़ का, तो इतिहास गवाह है। Like UCL Real Madrid, no bro no, I don't. Sevilla, Sevilla in UC Europa, different gravy. <laughs> और भाई अब हम आगे बढ़ते हैं क्योंकि इटालियन फुटबॉल के अंदर काफ़ी खुशी के दिन चल रहे हैं यार। Juventus की पॉइंट रिडक्शन एक्चुअली में रिवर्स हो गई है, एक अपील के ऊपर है वो, I don't know technicalities अभी मैंने ज़्यादा पढ़ा नहीं है डिटेल में, but still they have now moved up to the third spot which is huge भाई। They are now not just in the top four, they are above. उन लोगों ने एसी मिलान का स्पॉट खा लिया, इंटर मिलान के जो चांसेस थे वो भी गए, थर्ड स्पॉट पे वो लोग बैठे हैं pretty comfortably for now. But भाई देखो जो अब तुम देखो उनका जो पूरा का पूरा प्रोजेक्ट था ना एलेग्री के अंडर, जो कि एक्चुअल में फॉलो आउट हो रहा था धीरे धीरे, एक point reduction, them getting back to the third spot, सारा का सारा सिनेरियो यहाँ पे चेंज हो जाता है, पूरे क्लब को लेके, मैनेजमेंट को लेके, प्लेयर्स को लेके, पूरे मैनेजर को लेके एंड एवरीथिंग, पूरा का पूरा सिनेरियो कंप्लीटली चेंजेस एक रिडक्शन जो रिवर्स हुई है उसकी वजह से। From them going from seventh, seven से थर्ड आए हैं वो लोग, या सिक्स, सेवन से थर्ड आए हैं वो लोग, dude that is huge for them. अब यहाँ पे बात आ जाती है कि सीरिया के अंदर देन टॉप फोर के लिए जो चांसेस है ना, like Roma is fighting for it obviously, they will have to compete with Milan and मुझे पता है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आएगी रोमा को, जो कि एक्चुअली में बढ़िया परफॉर्म कर रही है इस सीजन। तो वो देखने वाली बात होगी कि लाजियो ऑब्वियसली ऊपर बैठी हुई है, Lazio, then Lazio is pretty comfortable in comparison to Roma, top four के लिए उन लोगों को कोई दिक्कत नहीं आने वाली। नापोली तो has pretty much won the league, तो वो that is not the issue for them. But यहाँ पे प्रॉपर सबसे बड़ा मुद्दा ये आ जाता है कि ना obviously the clubs are going to revolt against Juventus, कि भाई अभी तक तो इनको पॉइंट रिडक्शन थी, देन वंस अगेन अपील के चलते रिवर्स कर दिया अभी के लिए, तो हम लोगों का टॉप फोर स्पॉट ले लिया। तो It's like if and but for the other teams in the league जो कि टॉप फोर के लिए अभी तक कम्पीट कर रही थी। It's kind of a shocker for them. Like तुम इमेजिन करो मिलान फैन अगले दिन सुबह उठ रहे हैं एंड देख रहे हैं हमारी टीम तो टॉप फोर से बाहर हो गई, what the fuck, how do you do that. पर ये पता चीज़ें अब कैसे इंटरेस्टिंग बना देता है, not just for transfer market in Juventus, क्योंकि अब Juventus के पास अपना पुल तो है ही इन जनरल, जो उनके पास स्ट्रेंथ रहती है इन सीरिया। अब फॉर एग्जाम्पल जो सेकंड लास्ट मैच डे है सीरिया के अंदर, it is Juventus versus Milan, तो it is going to be kind of एक टॉप फोर बैटल। अगर फॉर एग्जाम्पल ये दोनों टीमें कंसिस्टेंटली परफॉर्म करती हैं, they are still in fight for the top four spot like by the end, तो मिलान के साथ उन लोगों का मैच होने वाला है सेकंड लास्ट डे के ऊपर। तो it makes very interesting the top four battle जो सीरिया के अंदर होगी। It is good for Italian football भाई, that is the best part. And अगला हम बढ़ते हैं भाई थोड़े से व्यूज की तरफ। It is Lionel Messi भाई, ऑब्वियसली हर दिन हर दिन तुम्हें नई खबर मिलेगी भाई, न्यूज सोर्सेज नहीं थक रहे तो मैं क्यों थकूँ वीडियो बनाते टाइम, है ना। थोड़े दस पाँच दस हज़ार व्यू मेरे ऊपर आ जाएंगे, मेरा चैनल जो थोड़ा ऐसे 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 जा रहा है थोड़ा ऐसा हो जाएगा, तो मैं, मैं come on guys. But yes, Messi का जो एक्चुअली में कॉन्ट्रैक्ट सिनेरियो है, it is getting sorted out day by day. अब now sorted out day by day तो क्या सिनेरियो चल रहा है यहाँ पे तुम्हें समझना पड़ेगा। barcelona को ना Messi का जो कॉन्ट्रैक्ट सिनेरियो है वो दो तरीके से टैकल करना है, first with Messi and second with La Liga. Messi के साथ जो उसका कॉन्ट्रैक्ट सिनेरियो है that is कि not just to provide Messi, अगर उसकी कोई डिमांड है फाइनेंशियल वगैरह एवरीथिंग, जो कि एक्चुअली अभी तक प्रीटी मच क्लियर है कि नहीं भाई वहाँ से कोई डिमांड नहीं आ रही है, तो तेरह मिलियन के अराउंड पहले कुछ सैलरीज बता रहे थे, पच्चीस मिलियन के अराउंड फिर कोई सैलरीज बता रहे हैं। तो it is like ये जो सैलरी वाला डिपार्टमेंट है ना एक्चुअली में, वो तुम अभी के लिए साइड छोड़ दो प्लीज़, मेरा प्लीज़ मैं से मानना, क्योंकि हर सोर्स तुम्हें अलग बताएगा। कोई बोलेगा कि वो टीम का मोस्ट अर्निंग प्लेयर बन जाएगा, कोई बोलेगा कि वो तेरह मिलियन कमा रहा है, कोई बोलेगा कि वो एक्चुअली में वेज डिडक्शन लेगा उसके बाद भी, कोई बोलेगा कि बोनसेस के ऊपर डिपेंडेंट है उसकी पूरी की पूरी अर्निंग। तो वो तुम एक्चुअली में साइड हटा दो कि Messi के साथ का जो कॉन्ट्रैक्ट है ना वो हर सोर्स बहुत डिफरेंट अभी के लिए तो बता रहा है। अगले एक दो आने वाले दिन के अंदर क्या होगा हमें कुछ नहीं पता, बट ला लीगा का जो अप्रूवल आना है Messi के कॉन्ट्रैक्ट के लिए, क्योंकि barcelona को एक फ्रेमवर्क देना है ला लीगा को कि भाई देखो हम एक्चुअली में ये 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 प्लेयर्स इतने में बेचेंगे, इसके बाद हमारा वेज गैप इतने से नीचे आएगा एंड फिर हम Messi को इस वेज गैप के अंदर या हमारी बाकी साइनिंग्स को लेकर आ पाएंगे। गुंडोगान को फॉर एग्जांपल जो ऑलमोस्ट साइनिंग हो गई है हमारी, Messi को एक वन प्लस वन का कॉन्ट्रैक्ट ऑफर किया जाएगा कि भाई पहले साल के बाद अगर Messi का मन करे उसको छोड़ना है फुटबॉल या he wants to leave retire at Barcelona तो he can do that, otherwise he can stay at Barcelona also, क्योंकि बारसा अगले सीजन कैंप नू छोड़ के जा रही है, जो कि मेरे को सुन के दिल टूटा है यार, नहीं मुझे जाना था, लेकिन ठीक है it's all right. उसके अगले साल भी Messi खेल सकता है, there is a very high chance. तो it all comes down to ifs and buts for La Liga for now. सब लोग कह रहे हैं कि barcelona का जो प्लान था ना to sign Messi, register Messi, it is moving on एक पॉजिटिव पॉजिटिव मैनर, क्योंकि 90% चांसेस, 95% चांसेस सब स्टैटिस्टिकल लेके बैठे हैं यहाँ पे, इकोनॉमिक्स चल रही है कतई कि Messi इस तरीके से टैकल हो जाएगा। पर सब कुछ एट the end पता है किस चीज़ पर डिपेंड करेगा कि barcelona किस तरीके से प्लेयर बेचने पर टैकल कर पाएगी। I know वो ऑलरेडी काफ़ी सारे प्लेयर्स को ऑफलोड करने के प्रिपेयर कर रही है, चाहे वो अंसू फाटी हो, चाहे फरहान हो, चाहे कैसी हो।
नए प्लेयर्स लेकर आने के लिए वेज रिडक्शन की बात चली जा रही है। यहाँ पे बहुत प्लेयर्स के साथ, वेटरन्स के साथ रिन्यूअल्स जो होने वाले हैं वो काफ़ी कम अमाउंट के ऊपर होने वाले हैं। तो ये सारे सिनेरियो barcelona को पॉजिटिव सिनेरियो में लेकर जा रहे हैं। But everything now depends on कि ला लीगा, जो कि एक्चुअली में कहा जा रहा है कि एक दो दिन के अंदर is going to be finalise, कि ला लीगा हरी झंडी दे सकता है कि ठीक है भाई तुम्हारा एक्चुअली में हम अप्रूव कर रहे हैं जो तुम लोगों ने हमें रोड मैप बना के दिया है Messi को साइन करने का, you can go on with it. And जैसे ही तुम्हें खबर पढ़ने को मिलती है ना, Messi is going to be signed, कुछ सोर्सेज का कहना है it is verbal agreement हो चुका है, but in the end it all depends, is Messi actually going to be signed at the physical cost and the financial cost of what Barcelona can bear. Physical cost कि क्या Barcelona will end up losing on the necessary signings, क्योंकि जहां बोला जा रहा है कि गुंडोगान के साथ जो भी सीन होगा या राइट बैक वाली पोजीशन के अंदर barcelona किसी और साइनिंग के लिए नहीं जाएगी, डिफेंडर के लिए, मिडफील्डर के लिए, वो सारा सिनेरियो। एंड फाइनेंशियल कि क्या barcelona के ऊपर फाइनेंशियल बर्डन इस तरीके से बढ़ेगा Messi के आने के बाद, जो कि नहीं होने वाला। ऑब्वियसली Messi अपने साथ अर्निंग्स भी लेकर आएगा, but at least for the initial few days कि barcelona वो संभाल पाएगी नहीं संभाल पाएगी। बट आगे आने वाले दिनों के अंदर तो मैं ऑब्वियसली इसके ऊपर हर दिन एक ना एक अपडेट मिलेगा, तो तुम उसके ऊपर मैं डालूंगा भाई, मुझे व्यूज चाहिए, मुझे चाहिए, I need them homies, bye bye, take care, sayonara.